असकार स्वागत करते हैं आपका स्मार्ट नोकरी चैनल में और आज किस वीडियो में हम देखेंगे देश दुनिया की तमाम सबसे बड़ी खबरे तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे प्रधान मंती नरेंद मोदी के द्वारा घोशिती गए कुछ नहीं योजनाओं के बारे में जिसका लाब मिलेगा तमाम युवाओं को साथ ही एक ली खबर दिखाएंगे हम आपको बिहार चुनाओं से जीनिया हम दूस्तों बिहार चुनाओं को लेकर कई जगहें पे जो है कोर्ट में केसे सो चुक हैं तो कई जगहों पे जो है नारे लगाए जा रहे नितीस कुमार के खिलाफ जानेंगे इन तमाम चीजों को विस्तार से इस वीडियो के अंदर साथ हम आपको बताएंगे मुंबई में लोकल ट्रेने आखिर कब से होंगी सुरू आमजंता के लिए और बताएंगे आपको सबसे बड़ी खबर करोना वारेस को लेकर क्या देश में एक बार फिर से लागू होगा लोकडाउन जीहां कई राज्यों में एक बार फिर से लोकडाउन की प्रक्रिया जोर से शुरू हो चुकी है इन तमाम चीजों को जानेंगे विस्तार से इस वीडियो के अंदर तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के द्वारा होशित की गई नहीं यूजनाओ के बारे जी हाँ इस समय देश में सबसे बड़ी कोई समस्या है तो वो है विरोजगारी की समस्या क्योंकि लॉगडाउन के बाद देश की आर्थिक GDP कितनी गिरी है इस बात सोए आप अंदेशा नहीं कर सकते क्योंकि भारत की जो GDP है वो माइनस में चल रही है यानि पूरी तरह से भारत जो है पीछे जा रहा है यानि की भारत में विरोजगारी का स्तर सबसे जादा उपर है जब किसी देश में विरोजगारों की संखा इतनी अधिक होगी तो आखिर वो देश कैसे तरकी करेगा इस बात को जो है देखते हुए प्रधारमंती नहिनमोदी ने कई योजनाओं की गोशना की है जिसके अं तक ये पता किया जाएगा कि भारत में तमाम सरकारी कमपनियों में और प्राइवेट कमपनियों में और साथ ही प्राइवेट कमपनियों में कहां कहां पर वेकेंसी है रोजगार मेला के जगत जो है लोगों को रोजगार दिया जाएगा और सरकारी नोकरियों की संक्या में भी इजाफा किया जा रहा है आने वाले समय में 10 लाख नहीं लोकरिया जो है उपलब की जाएंगी 2021 में तो चलिए चलते हैं हम बिहार की तरफ एक बार फिर से जियां बिहार में सिच्छा मंतरी का पत समानने वाले मंतरी जी 24 गंटे के भीतर ही जो है अपना इस्तिफा दे द इन तमाम आरोपों की वज़े से जो है बिहार कैबिनेट में मंतरी परषट का पत्र समानने के 24 गंटे के भीतर ही मिवालाल जी ने अपना इस्तिफा दे दिया और उन्होंने कहा कि वो 50 करोड की मानहानी का केस दर्च करने वाले है आरजीडी निताओं के खिलाब जी आब आरजीडी नेताओं के बारे में तो सबसे बड़े महागडबंदन के जो उमिद्वार थे याने तेजस्वी यादो उनके मुखमंतरी ना बनने के बाद से उसके बाद से जो बिहार की राजनेती में एक तुफान समझ गया क्योंकि जमीनी अस्तर पर और तमाम न्यूज च पर थे चुनाओं को लेकर तमाम जखवों पर जो है विदरो दर्ज किये गए और कई जगहों पर कोट में जो है केस भी चल रहा है चुनाओ को लेकर भी कि कहीं नदक संदिक जो है चुनाओं आयोग है जिसकी गज़े से जो गडगड़ना हुई थी वो काफी देर रात तक चली और कहीं न कहीं इसमें घोटाला हुआ है फिलार इन सभी बातों को लेकर अभी कोट में फैसला टला हुआ है लेकिन हम आपको बताएं कि अगर कोई चार वजे जिसमें तेजस्वी यादो मुख्यमंतरी ना बनना तो उनमें जो है सबसे बड़ा जो सोशल मीडिया के सभी बाती है उनके पास कोई प्लेटफार्म नहीं होता कि वह आकर बताएं कि हाँ यह मुख्यमंतरी पसंद है यह मुख्यमंतरी पसंद नहीं है एक ही हत्यार होता है वो होता है उनका वोटिंग और वोट के जरी वो डिसाइड करते हैं किसे सत्ता में लाना नहीं चाहते बात करें बिहार में सातवी बार मुख्यमंत्री पत के लिए सपत ले चुके हैं नितिस कुमार, यह अपने आप में काफी जादा आपको आर्चर चकित करता है कि किसी वेक्ति की इतनी लोकृतिया कैसे हो सकती कि वो सातवी बार मुख्यमंत्री पत की सपत ले सकता है, यहाँ पर एक बार मुख्मेंटरी ब honeymoon के बाद दूसरी बार दना लगबना नामुम्किन के बराबर हो जाता है तो वहां सात वी बार इसके सबसे पीछे जो सबसे बड़ी वज़ाय वो यह है कि बिहार में जंगल राज का जो है नाम था जी हाँ जंगल राज का मतलब यहाँ पर यह है कि वेपारियों से जो है अंदा धुन पैसे वसुले जाते थे लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल था लड़कियों के लिए महिलाओं के लिए काफी जादा और शराब सबसे बड़ी वज़े थी इन तमाम की सबसे बड़ी कमजोरी थी कि उनका सिच्छा जी आजाते जिस्वी यादो जो है नवी फेल है तो वहीं नितिस्कमार उनके उपलस में काफी जादा पढ़े लेकिए और इंजिनियर तो यह कहीं न कहीं जो इन सवाम मुद्दों को लेकर बिहार की जंता ने नितिस्को ज अगर आपको लव जिहात के नाम रहत्याएं हो रही है तो कहीं विदरो हो रहे हैं तो इसको लेकर अखिर कार मध्यप् показ बनाने की मांग कि धी जिसको अगरी अगर शेदि में को लेकर अपने प्रस्ताओं को मंजूरी दे दी है और आने वाले कुछी दिनों में या महीनों में आपको लव जिहाद के उपर कानून बन सकता है तो आईए जानते हैं लव जिहाद कानून के अंदरगत क्या सजा होगी जियां अगर आपको लव जिहाद कानून के अंदरग सकते हैं एक महीना पहले ही आपको सरकार को इस बात की जानकारी देने होगी अगर लोग जिहाद में कापको को दोसी पाय जाता तो आपको 5 साल तक की सजा दी जाएगी तो चलते हैं अगले अगली खबर की तरफ अगले सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है रेल मंत्राले की तरफ से स्पेशल ट्रेनों की संख्या में जो इजाफा किया गया था उसे बहुत ही जल्द फिर से खत्म करने वाले है जियां सबसे बड़ी वज़े यह है कि दिवाली और छट पूजा के नाम पर जितनी भी स्पेशल ट्रेने बढ़ाई गई थी उन सभी ट्रेनों को अब धीरे धीरे रद किया जा रहा है और नॉम्बर के आकरी सब्तार तक इन तमाम ट्रेनों को रद किया जाएगा यह इसकी सबसे बड़ी वज़े यह है कि देश में एक बार फिर से करोना की लहर ने जर्म ले लिया है जियां तीसरी लहर इस समय अपने चरम पर है और 15 दिनों के भीतर एक लाख से जादा मरीज जो है इसके निकल कर सामने आ चुके है यानि कहीं न कहीं अब तीसरी लहर जो है पूरी तरह से चा चुकी है और इसका सबसे बड़ा मुख्यमिंद्रू इस समय बनके निकला है देश की राज़ानी नई दिल्ली जिया नई दिल्ली में इस समय कई जगहों पर स्कूल कॉलेजिस को फिर से बन किया जा रहा है जहा पर फिर से दिल्ली में लॉकडाउन लग गुजरात में भी अब साम के 6 से लेके 9-10-11 बजे रात तक पुरी तरह से कर्फियू रहेगा यानि कहीं न कहीं अब फिर से लोगों को कर्फियू के अंदर आने की जरूत पड़ेगी क्योंकि इस समय देश में तीसरी लहर जो है जन्म ले चुकी है अगर हम सावधानी से हम सभी लोग नहीं रहे तो यह जो है लहर और जादा बड़ी और भयानक रूप ले सकती है तो चलते हैं अगली सबसे बड़ी खबर की तरफ अगली सबसे बड़ी खबर निकल क्या रही है मुंबई की लोकल ट्रेनों को लेकर सरक चुकी दिवाली के बाद वो लोकल ट्रेने खोलने वाले लेकिन बीमसी की तरफ से एक ओफिशल नोटीस आई जिसमें कहा गया कि दिवाली के चौदर दिन तक वो जो है जो है जो न जो परड़े का जो काउंट होता है करोना वाइरस का यानि कितने मरीज जो है निकल रहे ह हर दिन उस पर जो है नजर रखेगी और मॉनिटर करने के बाद चौदर दिन के बाद इसका फैसला जिया जाएगा कि दिवाली के बाद क्या यहां पर इजाफा हुआ क्योंकि दिल्ली की जैसे हालात जो है मुंबई में भी हो सकते हैं इन तमाम चीजों को देखते हैं श्र जलते हैं अगली दूसरी सबसे बड़ी खबर की तरफ तो अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है रोजगे जिया रोजगार एक बहुत बड़ी समस्या है देश की उसको लेकर बिहार में जिस प्रकार के चुनाव माहौल में इसे उठाया गया जिया तेजस्वी यादा ने 10 लाक नोकरिया देने के वादा बिहार में किया था लेकिन दूसरी तरह 19 लाक देने की वादा जो है बीजेपी के तोरह किया गया था जिसकी सबसे बड़ी सफलता है कि बीजेपी जो है बिहार में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में जो है सेकेंड नंबर पर उभर के साम गर आपको 2020 में जो है एक लाख नए लोगों को जो है रोजगार दिया जाएगा तो यह अपने आप में कहीं न कहीं बहुत ही बड़ा पहले नितिस कुमार जी के द्वारा क्योंकि रोजगार की जो समझ से उसे सबसे पहले हटाना होगा तभी जाके देश की जो जडीपी है जो है उपर लाया जा सकता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया हो अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भूले लाल बटन डबाके क्योंकि हम आपके लिए लेकर आएंगे देश दुनिया से जोड़ी सभी खबरे सबसे पहले स्मार्ट नोकरी चैनल पे तो दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपका कोई भी सुझा हो या आप हमसे बात करना चाहते है किसी भी सब्जेट को लेकर रेलवे से जोड़ी खबरो या किसी भी चीज़ को लेकर तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा और आपसे जाना चाहते है कि आपको भी लगता है कि आरजे डीग याने की जो तेजस्वी या दो मुखमेंतरी नहीं बने उसके पीछे क्या व झाल झाल